Hello everyone, welcome to the student channel. और पिछले वीडियो में मैंने तेरह क्वेश्चन तक करा दिया था, तो ये क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो मैंने कम्युनिटी में दिया था, तो ये क्वेश्चन बहुत आसान था, कई लोगों ने इसको सॉल्व भी किया था, लेकिन कई लोग नहीं सॉल्व कर पाए थे। तो सबसे पहले इसका हम लोग सोल्यूशन देख लेते हैं, फिर उसके बाद से आज क्वेश्चन फिफ्टीन करेंगे। क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि एक समकोण त्रिभुज ए बी सी में, समकोण मतलब राइट एंगल triangle की बात हो रही है, जिसमें ए बी का मान छः सेंटीमीटर है, बी सी का मान आठ सेंटीमीटर और बी जो है एक वृत्त का केंद्र है, मतलब एक सर्किल का केंद्र है। यहाँ पे डायग्राम मैंने पहले ही बना दिया था। कह रहा है कि ए सी जो है वृत्त पर स्पर्श करता है, ठीक है। तो ए सी जो पॉइंट है, जो रेखा है ए सी जिसका विकर्ण है, वो सर्किल पे स्पर्श करता है, तो उसको मैंने डी से डिनोट कर दिया है। पूछा क्या है, ए पी और क्यू सी का रेशियो पूछा है, मतलब ए पी कौन सी साइड है, ये है, और क्यू सी ये साइड है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि एक यहाँ पे मॉडिफिकेशन करना होगा कि हम बी को डी पे मिला देते हैं। अब बी को हम डी पे मिलाते हैं तो जाहिर सी बात है, अगर आप जानते हैं कि कोई भी स्पर्श रेखा अगर सेंटर से रेखा को मिलाते हैं तो ये नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। स्पर्श पॉइंट पे जो मिलाएंगे हम पॉइंट, ये रेखा होगी बी डी, ये इस पर परपेंडिकुलर होगी, तो ये एंगल आपका नाइन्टी डिग्री हो जाएगा। अब हमें क्या करना है कि एक राइट एंगल triangle में बी से अगर डी पे हमने ये परपेंडिकुलर ड्रा किया है तो बी डी का जो मान होता है, कई लोग डायरेक्टली इसको याद भी कर लेते हैं, परपेंडिकुलर गुणे बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज से लगाएंगे तो बी डी की लंबाई निकल जाएगी। लेकिन ये अगर आपको नहीं याद है, सिंपली आपको क्या करना है कि इस triangle से दो एरिया निकाल के दोनों को बराबर कर देना है। सबसे पहला एरिया क्या निकल सकता है, एक बटे दो आधार गुणे शीर्ष लंब होता है, तो बेस अगर बी सी है और शीर्ष लंब ए बी है, दोनों की लंबाई हमको दिया हुआ है, तो क्या हो जाएगा, B C into A B हो जाएगा। एक ही तरह से एरिया निकल जाएगा। ये बराबर किसके होगा, वन बाई टू। अगर हम बेस ए सी ले लेते हैं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर बी डी हो जाएगा, तो into A C into B D. तो यहाँ से क्या करेंगे, हाफ से हाफ कट जाएगा और यहाँ से हम बी डी का मान निकाल सकते हैं, क्योंकि हमें बी सी ए बी का मान दिया है, तो हम ए सी का मान जो है, जो हाइपोटेन्यूज है यहाँ पे कर्ण है, उसकी लंबाई क्या हो जाएगी, पहले देख लीजिए, यहाँ पे निकाल लेते हैं। ए बी का मान है छः सेंटीमीटर, ये है आठ सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा दस सेंटीमीटर। पाइथागोरस नियम लगाएंगे तो यहाँ से आप बी डी का लंबाई निकालेंगे तो बी डी बराबर हो जाएगा, परपेंडिकुलर कितना है आपका, छः गुणे आठ अपान दस हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर आपका मान निकल के आ जाएगा। जब आपका मान जो है four point eight centimetre B D का मान निकल के आएगा तो क्वेश्चन आपका आसान हो गया। देखिए बी डी यहाँ पे एक सर्किल का त्रिज्या की भी काम कर रहा है, तो जो लंबाई बी डी की होगी वही लंबाई बी क्यू का भी होगा, तो इसका भी लंबाई हम लोग क्या लिख लेंगे, four point eight, four point eight यहाँ से इसकी लंबाई हो जाएगी और वही लंबाई यहाँ से यहाँ तक भी फोर पॉइंट एट हो जाएगी। जब टोटल लंबाई ए बी की जो लंबाई है वो छः सेंटीमीटर दिया है, तो ए पी का जो लंबाई निकालना होगा, तो ए पी की लंबाई निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, सिक्स में से फोर पॉइंट एट घटा दीजिए, और उसी तरह से क्यू सी की लंबाई आपकी निकल जाएगी, एट में से आपका क्या हो जाएगा, माइनस फोर पॉइंट एट घट जाएगा। तो यहाँ पे आपकी वैल्यू हो जाएगी वन पॉइंट टू और इसकी वैल्यू हो जाएगी थ्री पॉइंट टू। तो अब बारह और बत्तीस का रेशियो निकालना सिर्फ ए पी और क्यू सी जो है क्वेश्चन में पूछा हुआ है, तो वन पॉइंट टू और थ्री पॉइंट टू का रेशियो निकालना है आपको। सिंपली चार से आप डिवाइड कर दीजिए, थ्री इज टू एट, तो ये तीन अनुपात आठ के अनुपात में इसका रेशियो निकल जाएगा। तो ये क्वेश्चन आसान था काफ़ी, बस आपको या तो ये फार्मूला पता होना चाहिए B D equal to P B upon hypotenuse H, और या फिर अगर आपको फार्मूला नहीं पता है तो आप इस सिंपल तरीके से एरिया बराबर करके भी आप बी डी की लंबाई निकाल सकते हैं। लेकिन आपको ध्यान देना होगा कि बी डी यहाँ पे त्रिज्या है। तो आज का क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, इसको पॉज करके खुद से एक बार सॉल्व करिएगा। क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि ए बी सी जो है एक चक्रीय त्रिभुज है और कह रहा है कि angle B A C, A B C और एंगल बी सी ए, मतलब कहने का मतलब है एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी के कोण समद्विभाजक जो है क्रमशः पी क्यू आर बिंदु पर वृत्त पर मिलते हैं। अब यहाँ पे हम सबसे पहले एक सर्किल बना लेते हैं। सर्किल थोड़ा सा इसमें बड़ा बनाएंगे क्योंकि इसमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करना है, इसमें जो ड्रा करेंगे तभी जो है क्वेश्चन हो पाएगा। अब उसके बाद से कहा कि तीनों के कोण समद्विभाजक बनाने, कोण समद्विभाजक मतलब एंगल बाइसेक्टर, तो सभी के कोण को बराबर भागों में, दो बराबर भागों में बांट के जो है एक रेखा खींच देते हैं। और तीनों कह रहा है सर्किल पे कहाँ कहाँ मिलते हैं, ये हो गया पी, ये हो गया क्यू और ये हो गया आर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, आर क्यू को हमने मिला दिया और क्यू पी को मिला दिया, इन तीनों को हमने यहाँ पे मिला दिया। अब यहाँ पे एंगल ए का जो देखिए, अगर ये मान एक्स हो जाएगा तो ये भी मान एक्स हो जाएगा क्योंकि कोण समद्विभाजक है। बी में अगर मैं मान कर लूँ तो ये वाई हो जाएगा, ये भी वाई हो जाएगा, और सी में क्या हो जाएगा, ये जेड हो गया और ये भी जेड हो गया, दोनों बराबर हैं एंगल, क्योंकि क्वेश्चन में दिया हुआ है कि कोण समद्विभाजक है, एंगल बाइसेक्टर है। अब यहाँ पे देखिए हमें क्या निकालना है, हम इस एंगल का हमें मान निकालना है, आर क्यू पी का, इस एंगल का हमें मान निकालना है। अब हमें क्या एक ड्रा करना है, हम बी और पी को मिला देते हैं, ये लाइन हमने खींच दिया, ये वृत्त पे जो है एक जीवा का काम करेगा। अगर ये जीवा है तो एक ही जीवा से वृत्त के दो बिंदुओं पर अगर कोण बनाते हैं तो वो दोनों कोण बराबर होते हैं। इस जीवा से हम एक एंगल बना रहे हैं एक्स, यहाँ पे देखिए इस लाइन से हमें एक एंगल मिल रहा है एक्स और इसी जीवा से हमें एक एंगल ये मिल रहा है एक्स, तो ये दोनों एंगल बराबर हो जाएंगे तो ये भी एक्स हो जाएगा। और सिमिलरली हम आर और बी को भी मिला देते हैं, इस इस लाइन को मिलाएंगे तो ये भी एक जीवा का काम करेगा और इसी जीवा से जो है एक एंगल बन, बन रहा है जेड, ये एंगल हो गया, और इसी से एक एंगल बन रहा है ये जेड, तो ये भी जेड हो जाएगा। तो आर क्यू पी का जो मान होगा एक्स प्लस जेड हो जाएगा, एक्स प्लस जेड का मान हो जाएगा ये R Q P, R Q P का मान ही है एक्स प्लस जेड। अब इसी एक्स प्लस जेड की वैल्यू हमें निकालनी है। तो अब पहले वाले त्रिभुज में देखिए ए बी सी में हम क्या करेंगे, two x plus two y plus two z, तीनों एंगल को जोड़ देंगे तो एक सौ अस्सी के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं x plus y plus z बराबर हो गया नाइन्टी डिग्री। और हमें निकालना क्या है, एक्स प्लस जेड की वैल्यू निकालनी है, तो x plus z is equal to हो जाएगा नाइन्टी माइनस वाई।
अब एक्स प्लस जेड ही तो हमारा आर क्यू पी है, तो हम लिख सकते हैं आर क्यू पी इसकी वैल्यू, और 90 माइनस वाई। अब वाई है क्या, वाई जो है एंगल बी का आधा है, तो हम या तो चाहें तो लिख सकते हैं A B C by two, चाहे इसको लिख सकते हैं 90 minus angle B by two, या एंगल क्यू लिख सकते हैं। तो सही जवाब इसका यही होगा। इसी तरह से साइमल्टेनियसली एंगल सी पे, सॉरी पी पे भी जो कोण बनेगा वो भी निकल सकता है, आर पे जो कोण बनेगा वो भी निकल सकता है। Thank you, all the best.